नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार का कोरोना अपडेट आज 31 अगस्त का लेकर मैं फिर से आपके सामने हाजिर हूं। बिहार में जो नए संक्रमित मरीजों की पहचान की गई है पिछले 24 घंटे में और जो नए आंकड़े बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जारी किए हैं वो पूरे बिहार के लिए राहत भरे हैं, क्योंकि पिछले 24 घंटे में मात्र 1324 नए संक्रमित मरीज ही पूरे बिहार से मिले हैं। इसके साथ ही बिहार में कोरोना का कुल आंकड़ा जो है वो पहुंच गया है एक लाख छत्तीस हजार तीन सौ सैंतीस पर। लेकिन अच्छी खबर है यह है कि पूरे बिहार में कोरोना का जो ग्राफ है वो लगातार नीचे गिरता जा रहा है, वो बढ़ नहीं रहा है। रिकवरी रेट जो है वो बिहार में लगातार ऊपर चढ़ते जा रही है। चलिए पहले एक नजर डाल लेते हैं कि पिछले 24 घंटे में किस जिले से कितने नए मरीजों की पहचान की गई है उस पर। अररिया 22, अरवल 19, औरंगाबाद 27, बांका 13, बेगूसराय 36, भागलपुर 125, भोजपुर 43, बक्सर 24, दरभंगा 18, ईस्ट चंपारण बावन, गया बावन, गोपालगंज अंठावन, जमुई 14, जहानाबाद 14, कैमूर 7, कटिहार 14, खगड़िया 20, किशनगंज 12, लखीसराय 17, मधेपुरा 42, मधुबनी अड़सठ, मुंगेर 10, मुजफ्फरपुर बहत्तर, नालंदा 34, नवादा 3, पटना एक सौ चौवन, पूर्णिया पैंसठ, रोहतास 20, सहरसा 33, समस्तीपुर 40, सारण 26, शेखपुरा 14, शिवहर 12, सीतामढ़ी 27, सिवान 24, सुपौल 31, वैशाली 30, वेस्ट चंपारण 28। इस तरह पिछले 24 घंटे में पूरे बिहार से 1324 नए संक्रमित मरीजों की पहचान की गई है। बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जो आंकड़े जारी किए हैं उस पर ध्यान देने पर पता चलता है कि राजधानी पटना के लिए एक अच्छी खबर है। अच्छी खबर यह है कि लगभग कई दिनों बाद, महीनों बाद राजधानी पटना में नए मरीजों के मिलने की संख्या 200 के नीचे आई है। एक समय ऐसा था जब राजधानी पटना में नए संक्रमित मरीजों के मिलने की संख्या 600 तक पहुंच गई थी, लेकिन अब मामला गिरता जा रहा है। पिछले कुछ दिनों में हम देख रहे थे कि राजधानी पटना में आंकड़ा जो है नए मरीजों के मिलने का वह 200 और 300 के आसपास का था, लेकिन आज मामला 200 के नीचे आया है। अन्य जिलों की बात करें तो एक भागलपुर जिला है जहां पिछले 24 घंटे में 100 से ज्यादा मरीज मिले हैं। अन्य बिहार के 36 जिलों में पिछले 24 घंटा में 100 से कम मरीज ही मिले हैं। अगर बात करें बिहार में एक्टिव केसों की तो बिहार में लगभग एक लाख छत्तीस हजार तीन सौ सैंतीस कुल कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या है, जिसमें से लगभग एक लाख बीस हजार मरीज ठीक होकर घर जा चुके हैं। वहीं अगर बात करें बिहार में एक्टिव केसों की तो लगभग सोलह हजार के आसपास का आंकड़ा है बिहार में एक्टिव केसों की, यानी एक्टिव केसों की संख्या बिहार में लगातार गिरते जा रही है। नए मरीजों के मिलने की तुलना में मरीजों के ठीक होने की संख्या बिहार में वो बहुत ज्यादा है, इसलिए एक्टिव केसों की संख्या लगातार बिहार में गिरते जा रही है। रिकवरी रेट बिहार का सतासी प्रतिशत के ऊपर जा चुका है। एक बड़ा छलांग बिहार रिकवरी रेट में मारता दिखाई दे रहा है। वहीं अगर बात करें बिहार में कोरोना से जान गंवाने वालों की तो 690।
से ज़्यादा लोगों ने पिछले अब तक के जो रिकॉर्ड है कोरोना का उसमें जान गंवाई है 690 से ज़्यादा लोगों ने। तो कहा जा सकता है कि बिहार में फिलहाल कोरोना नियंत्रित होते नजर आ रहा है बिहार स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के अनुसार। अब यह आंकड़ों में कितनी सच्चाई है और ये आंकड़े कितने सही है इसका सत्यापन नहीं है हमारे पास, तो हम इस पर ज़्यादा कुछ बोल नहीं सकते हैं। लेकिन जो स्वास्थ्य विभाग आंकड़े जारी कर रहा है उसके अनुसार बिहार में कोरोना नियंत्रित होता नजर आ रहा है। बिहार में अब चुनाव भी होना है, तो निश्चित तौर पे जो आंकड़े जिस तरह से कोरोना के बिहार में आ रहे हैं और जो रिकवरी रेट बढ़ रहा है वो चुनाव आयोग के लिए भी राहत भरी होगा कि उसे भी चुनाव कराने में ज़्यादा समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि अभी कोरोना खत्म नहीं हुआ है। बिहार में अभी भी कोरोना के मामले अगर हज़ार, पंद्रह सौ और दो हज़ार मिल रहे हैं तो यह कम नहीं है, क्योंकि इसका संक्रमण बहुत तेजी से फैलता है। तो ध्यान रखें, अपना मास्क का उपयोग करें, बाहर रख जा रहे हैं तो सैनिटाइजर साथ रखें, उसकी ज़रूरत आपको पड़ सकती है, उसका इस्तेमाल करें, सोशल डिस्टेंसिंग बना कर रखें, खुद सुरक्षित रहें और बिहार को सुरक्षित बनाने में सहयोग करें। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।